Hello and welcome to pravipedclasses. तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था, मैं बहुत जल्दी आपके साथ में BLOOD से रिलेटेड एक वीडियो आपके साथ में शेयर करूंगी। तो आज का हमारा वीडियो उसी टॉपिक पर है, यानी कि BLOOD. तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने आपके साथ में एनाटॉमी से ही रिलेटेड और भी वीडियोस, अ, शेयर किए थे, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, तो आप वहां से भी जाकर वो वीडियोस मेरे देख सकते हैं। अब हम देखेंगे कि BLOOD या रक्त क्या है। तो रक्त एक विशेष शारीरिक तल-, तरल पदार्थ है। इसके चार मुख्य घटक हैं: PLASMA, लाल रक्त कोशिकाएं, सफ़ेद रक्त कोशिकाएं और PLATELATES। रक्त के कई अलग-अलग कार्य होते हैं, जैसे फेफड़ों और ऊतकों तक ऑक्सीजन और पोषक तत्वों का परिवहन, अतिरिक्त BLOOD लॉस को रोकने के लिए रक्त के थक्के बनाना, संक्रमण से लड़ने वाली कोशिकाओं और एंटीबॉडी को ले जाना, अपशिष्ट, अ, उत्पादों को गुर्दे यानी किडनी तक लाना जो हमारे BLOOD को फिल्टर करती हैं, शरीर के तापमान को नियंत्रित करना, ये सारे कार्य हमारे रक्त के होते हैं। हमारे शरीर में शिराओं, धमनियों और कोशिकाओं के माध्यम से बहने वाले रक्त को संपूर्ण रक्त के रूप में जाना जाता है। यानी संपूर्ण रक्त से मतलब है जिस रक्त में PLASMA, लाल रक्त कोशिकाएं, सफ़ेद रक्त कोशिकाएं और PLATELATES की मात्रा होती है, उसको संपूर्ण रक्त बोला जाता है। यही संपूर्ण रक्त हमारे पूरे शरीर में शिराओं, धमनियों और कोशिकाओं के माध्यम से बहता है, जिसमें 55% PLASMA और 45% रक्त कोशिकाएं शामिल होती हैं। हमारे शरीर के कुल वजन का लगभग 7 से 8% वजन रक्त का होता है। एक एडल्ट मेल की अगर बात करें, एक हेल्दी मेल की बात करें, तो उसमें 5.4 लीटर और फीमेल में 4.5 लीटर BLOOD होता है। अब हम देखेंगे कंपोनेंट्स ऑफ BLOOD, यानी जो हमारे रक्त के घटक हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि PLASMA की बात क्या है। रक्त के तरल घटक को PLASMA कहते हैं, यानी एक ये लिक्विड फ्लूइड है जिसको, अ, PLASMA कहा जाता है, जो वाटर, शुगर, प्रोटीन और सॉल्ट्स का मिश्रण होता है। PLASMA का मुख्य कार्य हमारे पूरे शरीर में रक्त कोशिकाओं को पोषक तत्व, अपशिष्ट उत्पाद, एंटीबॉडी, थक्के बनाने वाले प्रोटीन, हार्मोन जैसे केमिकल मैसेंजर्स और प्रोटीन के साथ पहुंचाना है, जो शरीर के द्रव संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। अब हम देखेंगे कि रेड BLOOD सेल्स, यानी जिन्हें एरिथ्रोसाइट या RBC भी कहते हैं, यह अपने चमकीले लाल रंग के लिए जानी जाती हैं। लाल रक्त कोशिकाएँ रक्त में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती हैं, जो इसकी मात्रा लगभग 40 से 45 प्रतिशत होती है। लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन एरिथ्रोपोइटिन द्वारा किया जाता है। यह एक हार्मोन है जो मुख्य रूप से किडनी की पेरीट्यूबुलर कोशिका के द्वारा निर्मित होता है। लाल रक्त कोशिकाएँ अस्थि मज्जा में अपरिपक्व कोशिकाओं के रूप में शुरू होती हैं और परिपक्वता के लगभग सात दिनों के बाद में रक्त प्रवाह में छोड़ दी जाती हैं। लाल रक्त कोशिकाएँ औसतन 120 दिन तक जीवित रहती हैं। यह लाल रक्त कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन नाम का एक विशेष प्रोटीन होता है, जो हमारे फेफड़ों से O2 यानी कि ऑक्सीजन को शरीर के बाकी हिस्सों तक ले जाने में मदद करता है और फिर हमारे जो शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है यानी CO2 निकलती है, उसको हमारे फेफड़ों तक वापस भी लाना इसी का कार्य होता है, ताकि इस कार्बन डाइऑक्साइड को हमारे शरीर से बाहर निकाला जा सके। जो RBC का जो रंग होता है, लाल रंग, वो हीमोग्लोबिन के द्वारा ही इसको प्राप्त होता है। अब हम देखेंगे वाइट BLOOD सेल्स, जिन्हें ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। ये रक्त कोशिकाएँ शरीर को संक्रमण से बचाती हैं। ये RBC की तुलना में संख्या में बहुत कम होती हैं, जो हमारे रक्त का लगभग एक परसेंट होता है। WBC का सबसे आम प्रकार जो है वो है न्यूट्रोफिल। ये इमीडिएट रिएक्शन यानी कि तत्काल प्रक्रिया कोशिका है और ये कुल श्वेत रक्त कोशिका का 55 से 70 प्रतिशत भाग होता है। श्वेत रक्त कोशिका का दूसरा जो सबसे मुख्य प्रकार है वो है लिम्फोसाइट। यह मुख्य रूप से इम्यून सेल्स के कार्य को, ये सॉरी, ये मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, जैसे टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट्स। तो टी लिम्फोसाइट्स जो है वो दूसरी इम्यून सेल्स के कार्य को विनियमित करने में मदद करती है और विभिन्न संक्रमित कोशिकाओं और ट्यूमर पर सीधे हमला करती है। बी लिम्फोसाइट्स क्या है? तो बी लिम्फोसाइट्स एंटीबॉडी बनाती है, जो एक तरह के प्रोटीन होते हैं। ये विशेष रूप से बैक्टीरिया, वायरस और जो अन्य फॉरेन मटेरियल्स होते हैं उनको लक्षित करती है। अब हम देखेंगे हमारा लास्ट कंपोनेंट BLOOD का, वो है PLATELATES। PLATELATES को थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। ये लाल और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के विपरीत होती हैं। ये वास्तव में कोशिका ही नहीं बल्कि ये कोशिकाओं के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं। PLATELATES चोट के स्थान पर इकट्ठा होकर घायल रक्त वाहिका यानी जो BLOOD वेसल्स होती हैं उन पे एक परत चिपका देती है, एक ऐसी जगह बनाती है ये जिससे कि रक्त के थक्के जमने की प्रक्रिया में मदद कर सके। इसके रिज़ल्ट मतलब इसके परिणाम स्वरूप जो फाइब्रिन होता है, फाइब्रिन का थक्का बनता है जो घाव को ढकता है और रक्त को बाहर जाने से रोकता है। तो PLATELATES की सामान्य से अधिक संख्या अनावश्यक थक्के का कारण बन सकती है, जिससे कि आपको स्ट्रोक या दिल का दौरा भी पड़ सकता है। तो ये था हमारा BLOOD से रिलेटेड जो भी आ, मैं आपके साथ जानकारी शेयर करना चाहती थी वो मैंने करी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और इससे रिलेटेड जो भी वीडियोज़ हैं मेरे एनाटॉमी के वो मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगी और आप उनको भी ज़रूर वॉच करें, वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। धन्यवाद।